ज़रा सोचो, आप एक दिन स्कूल जाने के लिए मिरर में देखते हुए तयार हो रहे हो, और अचानक आपकी मिरर रिफ्लेक्शन आपसे बात करने लगे और आपको एक लूजर से हीरो बना दे, कुछ ऐसा ही होता है मारिया के साथ, तो कहानी के शुरुआत में हम एक प्रिनान नाम की एक 17 साल की हाई स्कूल की लड़की को देखते हैं, जो बहुत ही इंट्रोवर्ट थी, मारिया जादा लोगों से बातचीत नहीं करती थी, वो अपने घर पर भी अपने इमोशन्स को छुपा कर रखती थी, क्योंकि उसकी कोई भी बात नहीं सुनता था, औ मारिया की मदर का नाम था एमी, जो डिप्रेशन की शिकार थी, और अकसर उसको बुरे-बुरे सपने आते थे, मारिया के डैड का एक औरत के साथ अफैर चल रहा था, और एमी अपने हस्बेंड के अफैर के बारे में सब चानती थी, लेकिन एमी अपने हस्बेंड से ऐसे करती थी, जैसे उसे कुछ पता न हो. Well, स्कूल में मारिया को एक मात नाम का लड़का हमेशा परिशान करता रहता था और बाकी सब भी उस पर हंसते थे क्योंकि वो लोगों से काफी दूर रहती थी. मारिया की एक बेस्ट फ्रेंड थी जिसका नाम था लिली, जिसके बॉइफरेंड सीन पर मारिया को क्रश था और इसी लिए वो लिली से जेलस फील करती थी. इस वज़े से मारिया स्मोकिंग करने लगी थी. एक दिन अपने घर पर मारिया को अचानक से एक सोनोग्राफ इमेज दिखाई देती है, जिसके अंदर ट्विंस बच्चे थे और ये एक्जेक्ट वही इमेज थी, जो हमें मूवी की शुरुआत में दिखाई गई थी. ठीक इसके कुछ दिन बाद से ही मारिया को अपने मिरर रिफ्लेक्शन से आवाजें आना शुरू हो जाती है, और अक्सर मारिया अपनी मिरर रिफ्लेक्शन को अलग चीजें करते देखती थी, जिससे शुरू में तो मारिया को बहुत डर लगता है, लेकिन धीरे धीरे मारिया अपनी मिरर इमेज से बातें करने लगती है, उसकी मिरर इमेज मारिया को अपना नाम आईरम बताती है। आईरम मारिया के मुकाबले काफी जादा ब्यूटिफुल, चामिंग एंड कॉन्फिडेंट थी। बेसिकली मारिया जैसे बनना चाहती थी। आईरम के अंदर वही सारी खूबियां थी। वो दुनों आपस में बहुत बातें करने लगते हैं। मारिया को फील होता है कि फाइनली कोई तो उसे मिला जो उसकी बातें और फीलिंग्स को समझता है। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि मारिया को प्रॉम नाइट में जाने के लिए उसके पेरेंट्स फोर्स कर रहे थे। लेकिन मारिया शौर नहीं थी कि वो किसके साथ प्रॉम नाइट पर जाएगी। अब ये देखकर लिली काफी जेलस फील करती थी। एक रात मारिया अपने फादर के साथ बाहर घूमने जाती है। जहां माक उसे इन डिरेक्ली वे में तंग करने लगता है। अब ये देखकर मारिया के फादर उसको ये कहते हुए अपने क्लिनिक पर बुलाते हैं कि वो उसे एक सर्प्राइस देना चाहते हैं। मारिया सोचती है कि शायद उसकी फादर उसे कार गिफ्ट करने वाले हैं ताकि उसे बस में ट्रावल ना करना पड़े। क्लिनिक पर पहुँचकर मारिया को पता चलता है कि उसके फादर उसकी नोज और लिप्स की सरजरी करने की बात कर रहे थे ताकि वो परफेक्ट दिखे। इस बात से मारिया और उसकी मिरर इमेज आयरम उसके डैड से काफी घुसा हो जाते हैं क्योंकि उसके डैड हमेशा परफेक्शन के पीछे भागते रहते थे और कभी भी मारिया को प्यार नहीं करते थे। सबसे पहले वो मारिया को अपनी तरफ एट्रैक्ट करके फीमेल शावर रूम में ले जाकर उसका घुटना होकी स्टिक से तोड़ देती है जिसके बाद मारिया को कभी भी तंग नहीं करता। के क्लिनिक पे जाकर वहाँ अपनी माम एमी और अपने डैड डैन की गर्फरेंड को कॉल करके एक ही टाइम पर बुलाती है जिससे उसकी माम समझ जाए कि उसके हस्बेंड डैन का अफेर किसके साथ चल रहा है। घर आकर आइरम अपनी माम से बत्तमीजी करती है और कहती है कि उनको अपने हस्बेंड के अफेर के बारे में सब पता होने के बावचूद भी उन्होंने कोई एक्शन क्यों नहीं लिया जिस पर एमी आइरम को जोरदार थपड मारती है। लेकिन इसके बाद भी आइरम खुश थी कि उसकी मौम को उसके डैड की सचाई पता चल गई। उसके सर में गहरी चोट लगने की वज़ह से लिली आन दसपॉट ही मर जाती है। यहाँ पर आइरम रोनी की एक्टिंग करती है और पुलिस को कॉल लगाते हुए उनसे कहती है कि लिली आइस केटिंग करते समय फिसल कर नीचे गिर गई है। उसके सर पर काफी गहरी चोट लगी है और मुझे लगता है कि शायद वो मर गई है। वहीं पुलिस लिली के मरने के बाद उसकी इन्वेस्टिकेशन करती है जहाँ पर उसका शक सीधा आइरम पर जाता है क्योंकि लिली एक बहुत बढ़िया आइस कीटिंग चैंपियन थी और उसका इस तरह बर्फ से फिसल कर मरना नामुम्किन था। जहां से आइरम सीधा सीन के घर जाती है जहां वो सीन से कहती है कि वो उसको बहुत लाइक करती है इसके बाद वो दोनों इंटिमेट होने लगते हैं इससे मारिया का इविल रूब यानि आइरम मारिया की बॉड़ी का इस्तिमाल करके अपनी इच्छाइप पूरी कर रही वेल इंटिमेट होने के बाद आइरम और सीन दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते थे वो दोनों कई बार स्कूल भी बंक करते और कॉलिटी टाइम स्पेंड करते लेकिन पुलिस उन पर नजर रख रही थी क्योंकि पुलिस को लिली की मौत का शक इन दोनों पर ही था एक दिन मारिया के डैड और मौम की आपस में लड़ाई हो जाती है और डैन घर छोड़कर चला जाता है वही एक दिन आइरम और सीन स्कूल बंक करके होटल में जाते हैं इंटिमेट होने के लिए लेकिन तभी सीन के पास उसकी मौम का कॉल आता है और वो कहती है कि पुलिस तुम दोनों से कुछ बात करना चाती है जिससे सीन आइरम को अपने साथ चलने के लिए कहता है लेकिन आइरम सीन से ये कहकर मना कर देती है कि वो पुलिस के पास नहीं जाना चाती इतना सुनते ही सीन को आइरम पर शक होता है तब ही आइरम सीन के सर पर बॉटल मार देती ह जिससे सीन की मौके पर ही डेथ हो जाती है। अब जैसा कि हम जानते हैं कि डैन को शुरुआत से ही चीजें परफेक्ट पसंद थी तो इसी वज़े से उसने आयरम को जिन्दा ही घर के आगे दफना दिया। अब आयरम बाहर जाते हुए बार बार मारिया का नाम ले रही थी ताकि वो उससे बात करें। अब उसको मिरर रिफ्लेक्शन में नजर नहीं आती थी। जिससे हमें पता चलता है कि आयरम कोई और नहीं बलकि मारिया की कम्यों की ही रिफ्लेक्शन थी। जो कि उसके सबकॉंशेस माइंड की रिफ्लेक्शन थी। जब उसने वो सोनोग्राफिकी इमेज देखी थी। तो उस टाइम उसने ये सब सोचा था। और उसको पता था कि उसकी एक सिस्टर थी जिसको जिन्दा ही दफन कर दिया गया था। जिसकी वज़े से उसके ब्रेन ने ये सब इमेजन किया था। यहाँ पर असल में मारिया ही थी जिसने ये सब किया था। इसलिए उसके पेरेंट्स शुरू से ही उसके लिए काफी परिशान रहते थे। उसका weight भी इसलिए कम हो रहा था क्योंकि वो दिमाग से थोड़ी disturb हो चुकी थी और अब आयरम की सारी personalities मारिया की personality से जुड़ चुकी थी। इसके बाद मारिया अपने घर में आकर अपनी मॉम एमी के पास आकर लेट जाती है और हम कुछ mirrored bus shot में देखते हैं कि वहाँ पर एमी के साथ दो लड़कियां लेटी हुई थी जो कि ये सिगनिफाई करता है कि मारिया ने अब twins की personality ले ली है और अब वो सब कुछ करने के ल में दो सुम्ट लेट येदी हुआ कर देखलों कि लेव था हुआ आकर अजाई कूछ